Hello friends, welcome back. इस वीडियो में हम बात करने जारे हैं एक बहुत नी इंपरेंट कमांड के बार में जिसका नाम है clear screen और कमांड है CLS जिससे अगर आपको जाद होगा तो हमने पिछले वीडियो में काफी कुछ देखा था कि हम कैसे फाइल फॉल्डर कर सकते हैं डिरेक्टरिस बना सकते हैं क कैसे उनको रिमूव कर सकते हैं उन डिरेक्टरिस को तो हम इस कमांड ट्रॉंप्ट हमने काफी कुछ टाइप कर दिया रहीट मुन चाहते हैं कि मैं कुछ नया करने जा रहा हूं बट मुझे बहुत बहुत लग रहा है कि या बहुत कॉंप्टेर्ड हो गए यहां पे न मु क्लियर सब चला गया आपकी कमांड प्रॉंप्ट क्लियर हो गई है जैसे कि मैं ऐसे करता रहा हूं आप यह फिर से भर गया राइट तो कितना मैसे हो गया ना मुको अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं करूँगा आइल यह स्टाइप CLS एंड हीट एंटर डाट सिट क्लियर स्केंट क्लियर क्लियर करता दें तो लिए ने अपको पराणी सिट पहले से काम क्या होगा आपको पहले से क्लियर कर दें से स्क्रीन पर कुछ दियर नहीं होगा आपके जो पुराणी शीज है पहले के सिर्फ पहले वाले वो सारी ही क्लिर कर देगा. So the command is CLS. Okay. I think that's it about this command. In the next video, we'll talk about how to create files, text files or excels or documents or PPT through command prompt. So stay tuned for the next video. Bye for now. Thanks.